रोज प्रयोग होने वाले महत्वपूर्ण अंग्रेजी शब्द। सबसे पहला शब्द है किसी का। किसी का यानी कि समवन्स, मतलब आप किसी के बारे में बात कर रहे हैं, किसी की बिलोंगिंग की बात कर रहे हैं, यानी कि समवन्स, किसी का है समवन्स। इस्तेमाल देखेंगे, किसी का तो है ये। जैसे कोई सामान हम लोग देखते हैं कई बार, हमें पता नहीं होता कि उस एक्चुअल उस सामान का मालिक कौन है, तो हम लोग क्या करते हैं, किसी का तो है, कहते हैं ना किसी का तो है ये। It belongs to someone, it belongs to someone. क्या कहते हैं? It belongs to someone, किसी का, यानी कि someone's. It belongs to someone. Hey everyone, welcome to Be Banker. स्वागत है आपका आज की क्लास में। मैं हूं Priti mam और आज के क्लास में बिलोंगिंग्स के बारे में सीखने वाले हैं, जब हमें बताना हो ये किसका है। अगर आप चैनल पर पहली बार आ रहे हैं और पहली बार इस क्लास को ज्वाइन कर रहे हैं तो welcome to be banker, और जल्दी से सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा लीजिएगा ताकि जब भी हमारी कोई नई क्लास आए आपको ज़रूर पता लग जाए। क्लास को चलिए आगे बढ़ाते हैं। किसी का नहीं, कोई चीज़ ऐसी भी तो होगी कि आपके <laughs> नॉलेज में आपको नहीं पता ये किसी का नहीं है, मतलब ऐवे ही है, किसी का नहीं है। कहेंगे नोबडीज। क्या कहेंगे? नोबडीज, किसी का नहीं है भाई, किसी का नहीं है, नोबडीज। इस्तेमाल देखेंगे, यह किसी का नहीं है, यह किसी का नहीं है, it belongs to no one. यह किसी का नहीं है, it belongs to no one, मतलब किसी का नहीं है, नो वन, किसी का नहीं, no one, it belongs to no one. बढ़ते हैं आगे, मोबाइल का। कोई चीज होती है ना जो मोबाइल की है, चार्जर हो गया, ईयरपॉड हो गया, उसकी, उसका कवर हो गया, है ना, उसका वारंटी का पेपर हो गया, तो किसका है? मोबाइल का है, है ना। ऐसे पूछेंगे ये चार्जर किसका है, तो भाई मोबाइल का है, यानी कि ऑफ मोबाइल किसका है? ऑफ मोबाइल, मोबाइल का, ऑफ मोबाइल। जैसे मोबाइल का कवर काला है, है ना। अगर आप इस वाक्य को ऐसे कहें कि कवर काला है तो क्या ही समझ आए किस बारे में बात कर रहे हैं। अगर आप अपने मोबाइल के बारे में बात कर रहे हैं तो आपको कहना पड़ेगा ना कि मोबाइल का कवर काला है, नहीं तो ऐसे ही कह देंगे कवर काला है, तो भाई वो तो किसी का भी हो सकता है, बाइक की सीट का भी हो सकता है, है ना। तो मोबाइल का कवर काला है, मोबाइल का कवर लाल है, जिस भी कवर कलर का आपका मोबाइल हो, कवर हो उसका, है ना। तो cover of mobile is red, मोबाइल का कवर लाल है। मोबाइल का मोबाइल का कवर लाल है। Cover of mobile is red. Mobile का कवर लाल है। Cover of mobile is red. आई बात समझ? चलिए बढ़े आगे। किसी का या किसी की, किसी का या किसी की इस्तेमाल होगा शब्द whose. W H O S E पढ़ते हैं इसको हुज। किसी का किसी की इस्तेमाल करेंगे शब्द हुज का। जैसे इस्तेमाल इसको कैसे करेंगे यहां पर समझेंगे हम लोग। यह कलम किसकी है, यानी कि सवाल पूछने के तरीके से जब इस्तेमाल हो हुज, यानी कि एक डब्ल्यू एच का शब्द जिसका इस्तेमाल मोस्ट ऑफ द टाइम्स हम लोग सवाल पूछने के लिए करते हैं, और इसका इस्तेमाल यहां पर होगा यह कलम किसकी है, यह कलम किसकी है, हुज पेन इज दिस, यह कलम किसकी है, हुज पेन इज दिस. बढ़ते हैं आगे, जिसका, जिसकी, जिसके। जी हाँ, सवाल पूछने के अलावा भी इन सारे तरीकों से हुज का इस्तेमाल होता है। कैसे इस्तेमाल होगा? जब भी वाक्य में इस्तेमाल होगा जिसका, जिसकी, जिसके, तो आप हुज का इस्तेमाल करेंगे, है ना। कैसे करेंगे इस्तेमाल, चलिए देखें। मेरा एक दोस्त है जिसके पापा एक एक्टर हैं। मेरा एक दोस्त है जिसके पापा एक्टर हैं। I have a friend whose father, यहां पे आपने क्या किया, अपने दोस्त के बारे में, अपने दोस्त के पिताजी के बारे में बात कर रहे हैं, तो हुज का इस्तेमाल करेंगे। I have a friend whose father is an actor. I have a friend whose father is an actor. याद रहेगी बात। बढ़ते हैं आगे। जिस किसी का, अगला है जिस किसी का, अनाउंसमेंट होते हुए सुना है, जिस किसी का ये बैग है आकर के ले जाएं, जिस किसी का, हुज या हुज एवर, हुज या हुज एवर, दोनों ही इस्तेमाल होता है। हुज एवर जो है आप काफी आसानी से इस्तेमाल कर पाएंगे, ठीक है। जिस किसी का, जैसे whose bag is this take away, जिस किसी का बैग है ले जाओ, कहते हैं ना, whose bag is this take away, जिस किसी का बैग है भाई ले जाओ। Whose ever bag is this take away, आप ऐसे भी बोल सकते हैं, जिस किसी का बैग है ले जाओ, मतलब सेम रहना है, ठीक है।
इसका या इसकी, कभी कहते हैं ना इसका मतलब नाम नहीं है, इसका ऐसे दिखा के बोलते हैं इसका या इसकी, इस्तेमाल होगा इट्स, आई टी एस बिना अपोस्ट्रोफी वाला एस, ध्यान रखेंगे। अपोस्ट्रोफी ऊपर जो एक छोटा सा प्यारा सा कॉमा लगता है उसको अपोस्ट्रोफी कहते हैं, बाद में एस लगा हो तो अपोस्ट्रोफी एस कहलाता है। इस वाले इट्स में अपोस्ट्रोफी नहीं लगी हुई है, ये बन गया है आई टी एस इट्स, इसका अर्थ होता है इसका, इसकी। ठीक है, कैसे इस्तेमाल करेंगे देखते हैं। यह इसकी कवर है, दिस इज इट्स कवर। कहते हैं ना कुछ नहीं मिल रहा, अरे ये इसकी कवर है, यानी कि दिस इज इट्स कवर, यह इसकी कवर है, दिस इज इट्स कवर। बढ़ते हैं आगे, उसका कहना हो उसका, इस्तेमाल होगा हिज, एच आई एस, पढ़ते हैं इसको हिज। एक और बात बता दूं, हिज का इस्तेमाल आप सिर्फ और सिर्फ मेल मेंबर के लिए करते हैं। पुरुष के बारे में अगर आप बात कर रहे हैं तो आप हिज का इस्तेमाल करेंगे। जैसे यह उसका बैग है, अब आप जिसके भी बारे में बात कर रहे हैं वो अगर पुरुष है, मेल मेंबर है, तो दिस इज हिज बैग हो जाएगा। क्या हो जाएगा? दिस इज हिज बैग, यह उसका बैग है, दिस इज हिज बैग। अगर वहीं पर बात आप किसी महिला की कर रहे हो, बैग तो भाई महिला का भी हो सकता है, फीमेल का हो सकता है, तो करेंगे इस्तेमाल हर, उसकी, हर। जैसे ये उसकी कलम है, इट इज हर पेन, यह उसकी कलम है, इट इज हर पेन। बढ़ते हैं आगे, माई यानी कि मेरा, माई यानी कि मेरा, ये मेरा बैग है, दिस इज माई बैग। बेहद आसान, शायद सबसे आसान, ये मेरा बैग है, दिस इज माई बैग, यह मेरा बैग है, दिस इज माई बैग। देखिए कैसे ये माई एक छोटा सा शब्द कैसे इस वाक्य में आपकी कोई चीज है इसको, इस बिलोंगिंग को दर्शा दे रहा है, दर्शा रहा है ना। आप माई को निकाल दीजिए इस वर्ड, इस वाक्य से, तो हो जाएगा दिस इज बैग। कहाँ पता चल रहा है आपका बैग है? जब तक नहीं लगाएंगे माई तब नहीं पता चलेगा कि आपका बैग है। तो हो गया दिस इज माई बैग। तेरा या तुम्हारा यानी कि your, Y O you are, your, तेरा, तुम्हारा, आपका, आपकी, इन सब के जगह पर इस्तेमाल करेंगे। ये तुम्हारा बैग है, दिस इज योर बैग। यह तेरा बैग है, दिस इज योर बैग। यह आपका बैग है, दिस इज योर बैग। आप इसको ऐसे इस्तेमाल कर सकते हैं। तुम्हारा यानी कि योर, इस्तेमाल देखिए, यह तुम्हारा बैग है, दिस इज योर बैग।
यह तुम्हारा बैग है। This is your bag. Rohan का, कहते हैं ना ये रोहन का है, रोहन का यानी कि रोहन्स। क्या कहेंगे? रोहन्स। यह रोहन का बैग है। This is Rohan's bag. यह रोहन का बैग है। This is Rohan's bag. मेरे भाई का, माय ब्रदर्स। मेरे भाई का, माय ब्रदर्स। यह मेरे भाई की कलम है। This is my brother's pen. यह मेरे भाई की कलम है। This is my brother's pen. मेरे दोस्त का, मेरे दोस्त का, माय फ्रेंड्स। क्या कहेंगे? My friends. ये मेरे दोस्त का घर है। This is my friend's house. यह मेरे दोस्त का घर है। This is my friend's house. यह मेरे दोस्त का घर है। बता रहे हैं ना किसका घर है, दोस्त का घर है। This is my friend's house. याद रहेगी बात? तो चलिए भाई, ये थी आज की क्लास जहां पर हमने सीखा जब आप किसी के बिलोंगिंग के बारे में बताते हैं, मतलब कोई चीज जो किसी से संबंधित हो, उस संबंधित चीज को बताने के लिए आप अंग्रेजी में कैसे वाक्यों का निर्माण करेंगे, कैसे बनाएंगे, कैसे ट्रांसलेट करेंगे, ये हमने आज सीखा। तो आज की क्लास कैसी लगी कमेंट करके बताना बिल्कुल मत भूलिएगा। क्लास को लाइक करिए, शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर लीजिए। और एक बात बता दूं, टेंस की किताब आ चुकी है, जिन्होंने अभी तक नहीं डाउनलोड की है काइंडली टेलीग्राम पर जाएं, वहां पर आपको मिल जाएगी। जा करके आप पक्का हमारे प्रतिनिधि से पूछ करके उसको, उसके लिंक को ज़रूर ले लें, डाउनलोड ज़रूर कर लें। बेसिक प्लस स्पोकन इंग्लिश का कोर्स, फ्री कोर्स घर बैठे अंग्रेजी सीखने के लिए, इसकी ई बुक भी अवेलेबल है, तो कोर्स भी मिल जा रही है फ्री में और ई बुक भी मिल, मिल जा रही है। और क्या चाहिए, बस पंद्रह दिनों का समय जहां पर आप करें ये कोर्स और आपकी अंग्रेजी हो जाएगी सुपर डुपर हिट। इसके साथ ही मिनी स्पोकन इंग्लिश कोर्स, इसकी ई बुक के लिए भी टेलीग्राम पर आ जाएं। टेलीग्राम पर आने के लिए सर्च करें बी बैंकर, जहां पर सबसे पहला सर्च मिलेगा आपको बी बैंकर एजुकेशन सोल्यूशन, वहीं पर आपको ज्वाइन करना है। मेरा नाम लिखा हुआ कोई चैनल दिखे वहां ज्वाइन नहीं करना है, वो फेक चैनल है। इस लिंक के जरिए आ सकते हैं, इस नंबर के जरिए आ सकते हैं, दोनों ही सूरतों में ऑफिशियल पेज पर लैंड करेंगे। ज्वाइन बटन को क्लिक करके ज्वाइन कर सकते हैं। आप वहां पर इन तीनों किताबों की अपडेट्स प्राप्त कर सकते हैं, साथ ही हमारे किसी भी पेड कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं, जैसे कि प्रीमियम स्पोकन इंग्लिश का कोर्स है, बेसिक इंग्लिश ग्रामर का कोर्स है, बेसिक इंग्लिश रीडिंग का कोर्स है। तीनों ही कोर्सेज अपने आप में नायाब कोर्सेज हैं। आपको इन तीनों कोर्सेज को करने के लिए टेलीग्राम पर बात कर लेनी होगी कि क्या कोर्स है, कितने दिनों का है, आपको क्या चीज़ें मिलती हैं। ऐसे बता दूं, रोज़ क्लासेस मिलती हैं, रोज़ की नोट्स मिलती है, डाउट क्लासेस मिलती हैं, होमवर्क मिलता है, पूरी कोर्स खत्म होने पर पर ई बुक भी मिलती है। तो ये सारी चीज़ें आपको कैसे मिल सकती हैं, आप कैसे एडमिशन ले सकते हैं, ये सारी बातें आप टेलीग्राम पर ज़रूर कर लें, हमारे प्रतिनिधि आपको प्रॉपर गाइड कर देंगे। चलिए तो आप तब तक हमारे टेलीग्राम पर आ जाइए, बात कर लीजिए आपको कौन से कोर्स चाहिए। मैं आपसे मिलती हूँ आपकी अगली क्लास में। Till then thank you so much for watching.